नमस्कार, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूंगी Vishnu sahstranaam के बारे में। Vishnu sahstranaam यदि आपने अब तक बहुत सारी प्रशंसा सुनी है तो मैं कहूँगी आपने बहुत कम सुनी है, क्योंकि Vishnu sahstranaam की व्याख्या करने में, उसके बारे में बताने में मैं या फिर आप या फिर अन्य कोई जन जो है कि वो असमर्थ हैं। Vishnu sahstranaam इतना चमत्कारी है कि इस पाठ को पढ़ने से लिखा भी गया है, यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात्, जिसके स्मरण मात्र से ही जन्म और संसारिक बंधन जो है वो प्राणी उससे मुक्त हो जाता है। तो अब उसकी विशेषताएं तो आप सभी जानते होंगे और मैं भी बता रही हूँ आपको, लेकिन देखिए कुछ लोगों के साथ समस्या ये होती है कि वो पढ़ ही नहीं पाते। सारे फायदे आप जानते हैं, लेकिन जानने के बाद जब आप पढ़ नहीं पाते हैं तो सारा जान करके हम हाथ मलते रह जाते हैं और कुछ भी नहीं कर पाते। तो आज चमत्कारी एक विधि बताऊंगी कि यदि आप पढ़ नहीं पाते हैं तो क्या करें। अब सबसे पहली चीज़ कि आपको Vishnu sahstranaam का पाठ कब से प्रारंभ करना चाहिए। तो इस पाठ को पढ़ने का कोई भी ऐसा समय नहीं है जब आप नहीं कर सकते। इसमें Bhagwan Vishnu के 1000 नाम हैं और एक एक नाम एक एक मंत्र के बराबर है। यदि आप प्रतिदिन इसका पाठ करते हैं तो आप, हमारे शास्त्रों की बात है, ये मेरा कथन नहीं है, कहा गया है कि आप एक नाम जो है एक मंत्र के बराबर होता है, तो आप प्रतिदिन 1000 मंत्रों का जप करते हैं। ये पाठ इतना प्रभावशाली है। दूसरी चीज़ आपको बताऊं कि आपको इस पाठ को कब करना चाहिए। तो देखिए, ऐसा कोई शास्त्रों में तो इसको मैंने नहीं पढ़ा, लेकिन मैंने कुछ अनुभव किया है, जिस अनुभव के आधार पे आपको बता रही हूँ। आप शाम को भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमको लगता है कि जब आप सुबह इस पाठ को करते हैं, वैसे तो सुबह कोई भी पूजा पाठ जब हम सुबह करते हैं तो उसका प्रभाव हमें बहुत शीघ्र मिलता है। तो आप ना हो तो इस पाठ को, यदि समय नहीं है तो आप शाम को करें, लेकिन समय है तो आप इस पाठ को शाम को ही बदले सुबह करें, क्योंकि सुबह में कुछ ऐसी शक्तियाँ होती हैं जो कि जागृत अवस्था में होती हैं और आपके द्वारा किए गए पूजा पाठ पुण्य कर्मों का फल आपको शीघ्र देती हैं। तो जो पाठ करने का सही समय है वो सुबह है, आप सुबह कीजिए। दूसरी स्थिति होती है कि जब आप ऑफिस जा रहे हैं, कहीं और काम से जा रहे हैं, या फिर किसी दिन नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे में क्या करें। तो एक काम कीजिए, जब आपको पता हो कि आज व्यस्त हैं और आप नहीं कर पाएंगे, आप अपने मोबाइल में या फिर किसी कोई ऐसा टेप रिकॉर्डर आप घर में रखें जिसमें आप मंत्रों की ध्वनि चला करके सुन सकें। मैं कई वीडियो में आपको बताई हूँ कि मंत्रों की ध्वनि घर में गूंजित होना भी सकारात्मक ऊर्जा का संचार करती है। तो अब आपको क्या करना है कि आप इसमें जब पता है कि आज हम नहीं रहेंगे या फिर हमको कहीं जाना है, समय नहीं है, तो आप इसको पहले ही सुन लें। सुनना भी बहुत श्रेष्ठ होता है। शास्त्रों में कई चीज़ों को बताया गया है कि यदि आप किसी चीज़ का पाठ नहीं कर पाते हैं तो उसके स्मरण मात्र से, यानी कि जो है उसका याद करने से, उसका जो है श्रवण करने से आपके जीवन में उस मंत्र का, उस पाठ के करने का फल प्राप्त होता है। वैसे ही चमत्कारी पाठ है हमारा Vishnu sahstranaam.
तो आप यदि इसको कर पाते हैं, बहुत श्रेष्ठ है, बहुत श्रेष्ठ है। मैं कहती हूँ हर व्यक्ति को करना चाहिए। यदि आप दुकानदार हैं, दुकान में आपकी बरकत नहीं हो रही है, घर में बरकत नहीं हो रही है, आप कल से इस पाठ को करना प्रारंभ करें, देखें जीवन कैसे कैसे पटरी पे आने लगती है आपकी गाड़ी। बहुत सारे लोग प्रश्न करते हैं कि दुकान नहीं चल रही है, तो आप एक काम करें, घर पे या फिर दुकान पे इस पाठ को करना प्रारंभ करें, बहुत अच्छा परिणाम जो है आपको शीघ्र देखने को मिलेगा। अगली चीज़ है कि जो भी आप, जैसे कि आप कुछ लोगों की समस्या होती है, कुछ लोग लिख के भेजे थे कि हम लोग इस ठंड में पूरी तरह से स्नान नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या करें, किसी को अस्थमा है, किसी को और शारीरिक दिक्कत है, तो ऐसी स्थिति में आप जो है बैठ करके कोई आसन ले लें, या फिर देखिए ऐसा कोई नहीं, कुछ नहीं है कि आप किसी स्थिति में पूजा पाठ नहीं कर सकते। हमारे शास्त्र में तो शारीरिक पूजा से बढ़कर के मानसिक जप और पूजा को दिया गया है। तो आप कहीं बैठ जाएं हाथ जोड़ करके और उसे सुनते रहें, सुनने का अपना अलग ही होता है। लेकिन मैं कहूँगी अपने जीवन में इस चमत्कारी भगवान विष्णु के 1000 नामों का प्रतिदिन या पाठ करें या फिर सुने। वैसे पाठ करने का अपना अलग ही आपको फल प्राप्त होता है। तो यदि किसी कारण से आप संस्कृत नहीं पढ़ सकते तो आप हिंदी में ही इस नाम को पढ़ें, लेकिन संस्कृत देव भाषा कही गई है, तो यदि आप संस्कृत में कर लेते हैं तो बहुत श्रेष्ठ है। लेकिन संस्कृत देव भाषा है और जब आपको आती ही नहीं है तो आप नहीं कर सकते, तो ऐसे में हिंदी पाठ करें, जो आपको आ रहा वो करें। एक प्रश्न और आया था कि हम क्या करें, पढ़ते हैं तो अशुद्धि होती है। तो एक चीज़ बताइए, बच्चा जब बोलना शुरू करता है तो उससे भी बहुत सारी गलतियां होती है, अचानक वो बोलना शुरू नहीं कर देता है या फिर अचानक वो विद्वान नहीं बन जाता है, वो बोलता है गलत बोलता है, फिर आप उसको सुधारते हैं। वैसे ही भगवान है, आपके माता है, पिता है, आपसे गलती होगी, मैं बता रही हूँ, आपको यकीन के साथ कह रही हूँ, विश्वास कीजिए, कोई भी मंत्र आप जपें तो पहले उसकी प्रैक्टिस कर लें। मेरे कहने का ये अर्थ नहीं है कि भगवान माफ़ करते हैं तो आप गलत शुरू कर दें, गलती से गलती होती है तो भगवान उसको समझते हैं। तो आप कोशिश करें, आप अपने तुतली आवाज़ में जो भी आता है, जैसे बच्चे होते हैं बार बार गलती करते हैं, बार बार सुधार करते हैं, तो आप भी भगवान की नज़र में बच्चे हैं, आप सुधार कीजिए, भगवान आपके प्रयास को समझेंगे, निश्चित रूप से आपकी खाली झोली को भरेंगे। एक प्रयोग बताने जा रही हूँ आपको Vishnu sahstranaam का। देखिए, आप यदि कोई किसी काम के लिए बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा दिक्कत में है, और यदि दुकान आपकी नहीं चल रही है, आपका कोई भी व्यवसाय है, ऑफिस है, कुछ भी है और वो नहीं चल रहा है और आप जो है बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आप एक काम कीजिए कि प्रतिदिन आप जो है दुकान पे जाने के बाद जैसे आपकी पूजा पाठ होती है वैसे कर ले, उसके बाद बैठ करके Vishnu sahstranaam का पाठ करें। पाठ आप जो है मोबाइल में भी कर सकते हैं, जैसे आपको लगे, बस सुविधा जो आपकी हो उस तरह से करें। 40 दिनों के अंदर अंदर तक बदलाव न आए तो ये हो ही नहीं सकता। मैं नहीं मानती हूँ कि बदलाव नहीं आएगा, आप करके देखिए, मेरा बहुत दृढ़ भरोसा है और आपको भी विश्वास हो जाएगा। तो इस चीज़ को आप ज़रूर करें। यदि पढ़ नहीं पाते हैं तो सुने, और सुन भी नहीं पा रहे हैं तो इसमें तो मतलब इससे आसान तो कोई चीज़ ही नहीं है।
तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी थी और मैंने आपके सारे प्रश्नों को यहाँ नोट कर किया था कि Vishnu sahstranaam से जुड़े हुए आपके कितने प्रश्न आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं, तो सबको मैंने नोट किया और सबके लिए एक बहुत जो है कि आपके सुविधा के अनुसार इसको बनाया। तो इसको ज़रूर आप कोशिश करें कि इसको अपने जीवन में उतारें। बस मेरा कहना यही है कि यदि आप margdarshan परिवार के हिस्सा हैं, margdarshan को आपने सब्सक्राइब किया है, तो निश्चित रूप से मेरी पूरी कोशिश रहती है आपके जीवन को बदल कर रख देना। आप कहें कि आपको लाभ हो रहा है, मेरी पूरा प्रयास, मेरी पूरी कोशिश यही होती है। तो यदि वीडियो अच्छी लगे तो इस कोशिश के लिए एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके margdarshan परिवार का हिस्सा बने। धन्यवाद।